Hello Friends, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि जावा है क्या, what is java. तो देखिए यहाँ पे जैसा कि डेफिनेशन में आप देख पा रहे हैं, Java is a general purpose class based object oriented programming language. अब यहाँ पे Java is a general purpose, general purpose का मतलब क्या है कि जो भी हम रियल लाइफ में, रियल वर्ल्ड में एप्लीकेशंस या सॉफ्टवेयर्स यूज करते हैं, जैसे कि वेब एप्लीकेशंस या मोबाइल ऐप, ये सभी के सभी हम जावा से डेवलप कर सकते हैं, इसीलिए इसको जनरल पर्पस बोलते हैं। इसके बाद आता है क्लास बेस्ड। तो देखिए जावा में जो भी हम प्रोग्राम बनाएंगे या जो भी कोड लिखेंगे वो हम क्लास के अंदर ही लिखेंगे, या ये कहें कि जावा में अगर हमें प्रोग्राम बनाना है तो हमें क्लास बनाना ही पड़ेगा, बिना क्लास के हम प्रोग्राम बना ही नहीं सकते। हर एक प्रोग्राम या कोड एक क्लास के अंदर ही लिखेंगे, तो इसीलिए इसको क्लास बेस्ड बोलते हैं, क्योंकि बिना क्लास के हम प्रोग्राम बना ही नहीं सकते। हमें पहले क्लास बनानी पड़ेगी, उसी के बाद हम कोड लिख पाएंगे जावा में। उसके बाद ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो देखिए ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का मतलब ये है कि जब भी हम जावा का प्रोग्राम बनाते हैं तो किसी ना किसी ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं उस प्रोग्राम में, या फिर ये कहें कि जो भी प्रोग्राम होगा जावा का, जो भी हम कोड लिखेंगे वो किसी ना किसी ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करेगा। तो हर एक प्रोग्राम किसी ना किसी ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करेगा जावा में, इसीलिए इसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। तो यहाँ पे ये तो समझ में आ गया होगा कि Java is a general purpose class based object oriented programming language, क्योंकि जावा एक जनरल पर्पस लैंग्वेज है और क्लास बेस्ड भी है, क्योंकि क्लास के अंदर ही हम कोड लिखते हैं जो भी लिखते हैं, और ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए कोड लिखते हैं, इसीलिए हम जावा को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। It is also known as high level programming language. अब जावा एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यहाँ पे हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का मतलब क्या है? हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वो होती हैं जिन लैंग्वेजेस को ह्यूमन यानी कि हम इंसान आसानी से समझ सकें, इजीली अंडरस्टैंड कर सकें। ये मशीन डिपेंडेंट नहीं होती हैं, ये ऐसी लैंग्वेज होती हैं इसमें हम जब कोड लिखते हैं तो वो कोड कॉम्बिनेशन ही होता है अल्फ़ाबेट्स और सिंबल्स का, तो इसीलिए हमें अल्फ़ाबेट्स और सिंबल्स इजीली समझ में आ जाते हैं, इसीलिए इनको हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। और जावा एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, हम इसको आसानी से समझ सकते हैं। अब इसके बाद जो अगला पॉइंट है कि जावा डेवलप किसके द्वारा की गई थी, तो जावा जो है जेम्स गोसलिन के द्वारा डेवलप की गई थी 1991 में, यानी कि 1991 में जेम्स गोसलिन और उनकी टीम ने मिलके जावा को डेवलप किया था। अब देखिए जावा एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और सी प्लस प्लस भी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो java language को डेवलप करने का मकसद क्या था जेम्स गोसलिंग जी का, या फिर java programming language को बनाने का क्या मोटिव था, क्या मकसद था? तो वो ये था कि राइट वंस और रन एनीवेयर। क्योंकि जो सी प्लस प्लस लैंग्वेज थी वो प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट थी, यानी कि जिस भी मशीन पे हम प्रोग्राम बनाते थे वो केवल उसी मशीन पे रन हो पाता था। लेकिन जो जावा का कोड है वो हम किसी भी मशीन या किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे बनाएं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो किसी भी कंप्यूटर पे रन हो सकता है। राइट वंस रन एनीवेयर। क्योंकि जो जावा का प्रोग्राम है ये जेवीएम यानी कि जावा वर्चुअल मशीन के अंदर रन होता है। तो किसी भी कंप्यूटर में जावा का प्रोग्राम रन करने के लिए शर्त एक है कि उस कंप्यूटर या मशीन में जेवीएम इंस्टॉल होना चाहिए, तो जावा का प्रोग्राम रन हो जाएगा, चाहे वो आपने किसी भी कंप्यूटर या मशीन पे बनाया हो। तो यही मकसद था जावा को डेवलप करने का। जावा की हिस्ट्री के बारे में हम अगले वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे कि कैसे जावा डेवलप हुई और कहाँ पे डेवलप हुई। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि जावा है क्या और इसको डेवलप करने का मकसद क्या था। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।